हलो फ्रेंट्स मैं प्रदीप स्वागत करता हूँ आप सभी का अपनी यूट्यूब चेनल पर फ्रेंट्स अगर आपने SSE MTS भरती के लिए application submit कर दिया है और इसके exam होने का wait कर रहे हैं तो I hope कि अभी तक आपको इसके first computer based examination का date पता चल गया होगा क्योंकि SSE MTS के CBT1 का exam date announce कर दिया है और इस exam के date के बारे में मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को बता रखा है अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने के बाद जरूर देखे क्योंकि उस वीडियो में MTS से related और भी बहुत सारी ऐसे जानकारियां है जो आपको exam से पहले जान लेना जरूरी है आपके जानकारी के लिए एक बार फिर से मैं बताना चाहता हूँ कि SSE MTS 2020 भरती के लिए CBT1 का exam commission ने 5 October से 20 October 2021 के बीच conduct करवाने का फैसला किया है और इस exam में सामिल होने के लिए आपको अपने application से संबंधित कुछ चीजों का पता लगाना होगा जैसे कि आपने तो अपना application submit कर दिया है लेकिन क्या वो application SSE द्वारा accept किया गया है या फिर SSE ने आपका application reject कर दिया है आपने इस भर्ती के लिए apply करने से पहले registration जरूर किया होगा तो क्या वो registration आपने सही से किया था या किसी column को आपने खाली छोड़ दिया था अगर आपने किसी column को खाली छोड़ दिया था और SSE को चेक करते वक्ड वो पता चल गया होगा तो आपका form reject कर दिया गया होगा जब आप इस भरती के लिए apply कर रहे थे उस समय आपसे photo और signature मांगा गया होगा तो क्या आपने अपना photo और signature सही से upload कर पाया था अगर आपने सही से upload नहीं कर पाया था या photo के जगा signature और signature के जगा photo upload कर दिया था तो भी आपका application reject कर दिया गया होगा अगर आप application fee के लिए eligible थे और आपने इस भरती के लिए payment किया था तो क्या आपका वो payment SSE तक पहुँचा है अगर SSE तक आपका payment नहीं पहुँचा है तो commission द्वारा आपका form reject कर दिया जाएगा cool मिला कर ये कहा जा सकता है कि आपको अपने application का status check करना होगा इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपने MTS के लिए जो application submit किया था वो commission द्वारा accept किया गया है या reject कर दिया गया है अगर आपका application accept कर लिया गया है तो ही आप इसके first computer based examination में सामिल हो सकोगे और अगर आपका application reject कर दिया गया है तो आप CBT1 में सामिल नहीं हो पाओगे तो इस exam में आप तभी सामिल हो पाओगे जब SSC द्वारा आपका application accept कर लिया गया है अब बात आता है कि आप अपना application status check कैसे करोगे तो आए मैं आपको अपने एक viewers का detail लेके लोगिन करके दिखाता हूँ और बताता हूँ कि आप अपना application का status कैसे check करोगे अगर आप अपना application का status जानना चाहते हो तो इसके लिए आपको SSC के official website पर जाना होगा इस website पर आने के बाद आपको लोगिन करना होगा लोगिन करने के लिए आप से आपका registration number और password मांगा जाएगा तो आप अपना registration number और password एंटर कर दें इसके बाद आपको एक capture code देखने को मिलेगा तो उस capture code में जो भी number या word होगा उसको आप enter करके लोगिन कर सकते हैं चलिए मैं आप लोग को अपने एक viewer का detail डाल की login करके दिखाता हूँ तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैंने login कर लिया है जब आप login करोगे तो आपको उपर में अपना नाम देखने को मिलेगा मैंने उस viewer का नाम को security के लिए scroll करके उपर कर दिया है तो जैसे ही आप login करोगे आपको इस तरह का page देखने को मिलेगा इस page में सबसे पहले constable gd के बारे में पूरा details दिया हुआ है इसके बाद आपको multitasking non-technical stop examination 2020 के बारे में देखने को मिलेगा और जैसे ही आप इसके नीचे देखोगे आपको application status लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा आपको इस पर click करना है और जैसे ही आप इस पर click करोगे आपको इस तरह का एक page देखने को मिलेगा और इस page में लिखा होगा application status multitasking non-technical stop examination 2020 तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस viewer का सारा चीज accept कर लिया गया है जैसे कि registration status provisionally accepted, photo and signature upload provisionally accepted, apply form provisionally accepted इस candidate को payment के लिए छूट दिया गया था इसलिए फी exempted लिखा हुआ है इसके बाद इसका application status भी provisionally accept कर लिया गया है अगर आपका भी form accept कर लिया गया होगा, तो इसी तरह का सारा चीज provisionally accepted लिखा हुआ होगा और अगर आपने form apply करते समय किसी चीज में गलती किया होगा, तो आपका form accept नहीं किया गया होगा I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, कि आप अपना application का status कैसे चेक करोगे अगर इसके बावजूद भी इससे related आपको किसी तरह का help चाहिए, तो आप मुझे direct Instagram पर message करके पूछ सकते हो Instagram का link आपको description box में मिल जाएगा आज के वीडियो में बस इतना ही, अगर आपको पसंद आया हो तो like करे और अपने friends के साथ share जरूर करे चैनल पर नए हो तो subscribe करे और notification बेल को दबा के all को select कर दे ताकि इसी तरह के information का notification सबसे पहले आपको मिल जाए धन्यवाद